नीट में हुई धांधली को लेकर पूरे देश भर में हड़कंप मचा है। सीबीआई दिल्ली की टीम ने विगत 12 सितंबर को इस प्रकरण में Nagpur के RK education and career guidance centre के संचालक परिमल कोटपल्लीवार, दिल्ली के दिवाकर रामप्रकाश सिंह और मुन्ना सहित अज्ञात आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज किया था। प्राथमिक जांच में महाराष्ट्र के पांच कैंडिडेट के परिजनों द्वारा कोटपल्लीवार से सेटिंग किए जाने की बात सामने आई है। इसके लिए दो करोड़ पचास लाख रुपए का भुगतान किया जाना था। परिमल ने इन बच्चों को नीट के पास करवाने और देश के नामी मेडिकल कॉलेज में प्रवेश दिलाने के लिए 50 लाख रुपए में डील तय की थी।
नंदनवन मेन रोड के वैरागड़े कॉम्प्लेक्स में स्थित आरके एजुकेशन के कार्यालय में छापा मारकर चेक सहित अन्य दस्तावेज जब्त किए हैं। बताया जाता है कि दिल्ली का दिवाकर के जरिए ही इन बच्चों की जगह बोगस उम्मीदवारों को बैठाने का इंतजाम किया था। इसके लिए रांची के कांके में स्थित शारदा ग्लोबल स्कूल, दिल्ली के रोहिणी सेक्टर 18 में स्थित माउंट आबू पब्लिक स्कूल, मायापुरी के हरिहर नगर में स्थित राजकीय प्रतिभा विकास विद्यालय, शालीमार बाग में स्थित जसपाल कौर पब्लिक स्कूल और रोहिणी के सेक्टर 25 में स्थित रयान इंटरनेशनल स्कूल में स्थित सेंटर पर बोगस उम्मीदवारों को भेजा जाना था। 12 सितंबर को परीक्षा तो हुई, लेकिन एक भी बोगस उम्मीदवार सेंटर में उपस्थित नहीं हुआ। परीक्षा में सेटिंग करवाने के लिए कोटपल्लीवार अपने सहयोगियों के साथ 9 सितंबर को दिल्ली गया था। परीक्षा के तुरंत बाद वह हजरत निजामुद्दीन स्टेशन से राजधानी एक्सप्रेस ट्रेन से Nagpur लौटने वाला था। इसके पहले कोटपल्लीवार ने कनॉट प्लेस के जैन चावल शॉप में दिवाकर और मुन्ना से मुलाकात की थी। बोगस उम्मीदवारों का इंतजाम करने के लिए उन्हें एक लाख रुपए भी दिए थे। बताया जाता है कि दिल्ली की टीम ने Nagpur में सेटिंग करने वाले उम्मीदवारों के परिजनों के बयान भी दर्ज किए हैं। संदेह है कि इसी तरह और भी उम्मीदवारों के लिए सेटिंग की गई है।